इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कार्बोरेंडम यूनिवर्सल के स्टॉक के बारे में। स्टॉक की करंट प्राइस की बात करेंगे तो 927.35 इसकी करंट प्राइस चल रही है और आज के दिन में हमें लगभग 4.40% जो है इसमें स्टॉक में तेजी देखने को मिल रही है। 52 वीक हाई की बात करेंगे तो 1033.90 है और इसका 52 वीक लो 652 है। देखिए दोस्तों, वीडियो बहुत शॉर्ट और इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो चलिए अब हम चलते हैं इसके टेक्निकल चार्ट पे। ये जो आप चार्ट देख रहे हो, हमने जो इसको वन डे टाइम फ्रेम में सेट कर लिया है। जैसे कि अभी आप यहाँ पे देख सकते हो 900 से लेके 910 का एक ऊपर के साइड में बहुत ही इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल था। स्टॉक जो है एग्जैक्टली इसी लेवल पर आने के बाद में यहीं से हमें रिजेक्शन देखने को मिल रहे थे। अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल पर पहले भी वीडियोस बनाई है, अगर आप उन वीडियोस को नहीं देखे तो उन वीडियोस को भी जरूर देखिए। हमने यहाँ पे बता दिया था कि स्टॉक जो है एग्जैक्टली सपोर्ट लेवल पर आ चुका है। सपोर्ट से यहाँ से जो है हमें बाइंग साइड एंट्री बन रही है, तो यहाँ से स्टॉक जो है ऊपर जा सकता है, तेजी कंटिन्यू हो सकती है। तो इसके चलते हमारा स्टॉक में जो टारगेट था 900 का इसमें दे दिया गया था। तो अभी देखिए हमारा यहाँ पे टारगेट भी अचीव हो चुका है और इसके ऊपर ब्रेकआउट भी हमें देखने को मिल रहा है, जो कि काफी अच्छी बात है। तो अगर से आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करना चाहते हैं तो इसके नीचे का छोटा सा एसएल रख के ही आप इसमें फ्रेश एंट्री का प्लान करें। इसके चलते जल्दी स्टॉक में और भी अच्छे ऊपर के लेवल अचीव होते हुए दिखाई दे सकते हैं। अभी के लिए इंपॉर्टेंट जोन की बात करेंगे तो यहाँ पे 940 का एक इंपॉर्टेंट जोन रहेगा, क्योंकि स्टॉक जो है पहले भी इसी लेवल पर आने के बाद में थोड़ा सा यहाँ से हमें रिजेक्शन भी देखने को मिल चुका था। तो ये वाला जोन जो है थोड़ा सा हमारे लिए दिक्कत वाली जोन रहेगी। तो अभी एमएसीडी इंडिकेटर की भी बात करेंगे तो यहाँ पे एक अच्छा बुलिश क्रॉसओवर हमें देखने को मिल रहा है। ब्लू लाइन ने जो है येलो लाइन को क्रॉसओवर करके ऊपर की ओर जा रही है और यहाँ पे जीरो लाइन के ऊपर भी जो है हमें ग्रीन बार्स बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो चलिए हम चलते हैं इसके टिकर टेप वेबसाइट पर। सर्च बॉक्स में कंपनी के नाम सर्च करने के बाद आपको लेफ्ट साइड कंपनी का नाम शो करेगा और उसके नीचे इसकी करंट प्राइस भी शो करेगी। स्कोर कार्ड डिस्कस कर लेते हैं। परफॉर्मेंस एवरेज देखने को मिल रही है, वैल्यूएशन हाई है। ग्रोथ की बात करेंगे तो एवरेज ग्रोथ देखने को मिलती है, प्रॉफिटेबिलिटी हाई है जो कि काफी अच्छी बात है। एंट्री पॉइंट की बात करेंगे तो स्टॉक जो है ओवर प्राइस्ड भी नहीं है और ओवरबॉट जोन में भी नहीं है, तो सबसे अच्छी बात है। और सबसे मेन जो इंपॉर्टेंट चीज होती है, नो रेड फ्लैग शो कर रहा है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में चाहे लॉन्ग टर्म हो, शॉर्ट टर्म हो या फिर स्विंग ट्रेड के लिए एंट्री प्लान करते हो तो नो रेड फ्लैग देख के ही आपको जो है उसमें एंट्री प्लान करनी है। तो चलिए अब हम चेक कर लेते हैं इसका लास्ट फोर ईयर का फाइनेंशियल ट्रेंड क्या शो कर रहा है। 2019 से लेकर 2022 तक का लास्ट फोर ईयर का डेटा हमारे सामने शो कर रहा है। कंपनी की ग्रोथ की बात करेंगे तो as compare to previous three year के हिसाब से 2022 में जो है हमें बहुत ही अच्छी ग्रोथ देखने को मिल रही है। तो इसके लिए जल्दी स्टॉक और भी ऊपर के अच्छे लेवल्स अचीव करता हुआ हमें दिखाई दे सकता है। तो चलिए हम चेक कर लेते हैं इसका फोरकास्ट एनालिस्ट हमें क्या सलाह देते हैं बाइंग की। टेन एनालिस्ट हमें यहाँ पे 80% बाइंग की सलाह दे रहे हैं, जो कि काफ़ी अच्छी सलाह हम उसको कंसिडर कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिए और ये जो वीडियो बनाई है सिर्फ और सिर्फ educational purpose के लिए बनाई है। तो जब भी आप कोई भी स्टॉक में एंट्री बनाए तो अपने financial advisor से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाएं। ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस हमारे यूट्यूब चैनल पर अपलोड किए गए हैं, अगर आप उन वीडियोस को भी नहीं देखे हो तो उन वीडियोस को भी ज़रूर वॉच करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी यूट्यूब चैनल के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।